आपके साथ रवी राजपूत हमारे खासकार क्रम आपड़ू उत्राखन में आप सभी का स्वागत है वहीं हरिद्वार जिला अधिकारी विने संकर पांडे की अध्यक्षता में आज कैम्प कार्याले में हरिद्वार महुत्सव 2022 का आयूजन किये जाने के संबंद में एक बैठक आयूजित की गए इस बैठक में हरिद्वार महोसव क्या शरूप होगा महोसव की विविनस समितियों का गठन पूर में महोसव कब-कब आयूजित किया गया इसके साथ महोसव के आयूजन में कितना खर्च अनमानित किया गया महोत्सव कहां आयूजित किया जाएगा और महोत्सव में सांस्कृतिक, इस्थानी, सहीद क्या-क्या कारिक्रम रखे जाएंगे इन सब विश्यों को लेकर मंधन और चर्चा हुए हरिद्वार जो हमारा जिला है जो हरिद्वार शहर है आपको जानकारी है कि यह देश में नहीं पूरा अंतरास्ट्री स्थान है और मुझे यह जानकारी मिली कि पूर में 1999 में इसके बाद 2008 नौ इसमें एक हरिद्वार महुत्सव का एलजुन वहें लालकुआ सेंजुरी पल्प एंड पेपर मेल के प्रबंधक के खिलाब पिछले 73 दिनों से अंदोलित स्रमिको के समर्थन में आज दूसरे दिन भी पूर्विधायक नवीन दुम का धरना इस्थल पर बैठे रहे इस दोरान प्रसासन की टीम ने जारी आमरण अंसन के बीच बारवे दिन धरने पर बैठे पुनित जोशी को जबरन गटना इस्थल से उठाकर अस्पताल भिजवाया इस मोके पर अंदोलन कारियों ने नील प्रबंधन के खिलाब जमकर नारे बाजे की वहीं पूर विधायक नमीन दुमकाने मील प्रबंधन को चेताओनी भी दी संको का उत्क्रीडन नहीं सहेंगे कि अंचन की अंहों से किर्मे के छिए रहाएं उसके जांच की जान्तुpeutी संप रहेगा में भी आ मुख गन्या के सम nossa भी आज व्हें सांग मूब फ्रतां करे कर émया है कि यह बनार पुल ना की मानना ही है कि आंद्वन लंबा खीचे जैसे भी हो जहां भी हो बहुत सारे संक्टनों का सप्ता समसंद मिलना है हम इनको इनके पक्समें निर्णे तक पुंचाएंगे अब उसमें हमको जो भी लोग कांदिक करेगा अथ्यार करना पड़ेगा करेंगे तो बैठ के टाय करेंगे इतने सी सेंजुरी की जो एक जीत वाला मामला है उस जीत के आगे अपनी जीत दल करा है प्रिसासंदी लोग की फुरी बात कर रहे है और सामाजीक संक्टन और दूसरी लोग भी बात कर रहे है संभवता कल मुझे मेसेज मिलना कि इसके मिस्टर कॉल हो बाहर है आज आएंगे तो अपना कायागी हम न तो मध्यास्त हैं न हमको कोई बात्चिप करने हैं हमको तो एक कर्मचारी करेंगे बैसा हो गया हमारा तो हम कहीं हो गया है हमके वल इनके समर्थन में बैठे है वहें डोईवाला के एडवेंचर ट्रेनिंग सेंटर वियास्यप में राजिस्थान के टेकनपूर वियास्यप एकेडमी के सीधी भरती के 50 असिस्टेंट कमांडेंट प्रसिच्चू अधिकारियों ने सफलता पूर्वक साहसिक और जोखिम भरा प्रसिक्षाड पूरा करन कि इस बार भी राजिस्थान के टेकनपूर वियास्यप एकेडमी के 50 प्रसिच्चू अधिकारी हमारे संस्था में साहसिक और जोखिम भरा प्रसिक्षण लेने आये थे कि आपको मुझे बताते हैं काफी खुशी और हर्श है कि पिछले एक बीग से हमारे पास हमारे एसीडी डारेक्ट अंट्री तो डारेक्ट बर्ती के ओफिसेसर हैं पचास की नफ्री है वो हमारे पास एडवेंचर ट्रेनिंग के लिए यहां पर एकेडमी से आये हैं इस ए इसे इनकी शमता इस तरह के एडवेंचर को करने की तथा डिजास्टर रिस्पॉंज में भी इनकी गोल अदाएगी में वहीं विरासत महोसव देरदून के सबसे चर्चित और प्रतिच्छित फेष्ट में से एक है ये इस्थाने लोगों के साथ-साथ पर्यटोकों के बीच भी काफी लोगप्री है क्योंकि विरासत हमारी रंगीन संस्कृतिक और परंपरा को दरसाता है और यही वज़ा है कि लोग इस महोसव का बेसबरी से इंतिजार करते हैं बता दे कि डॉक्टर भीमराव और मेडिकर स्टेडियम में आयोजित ये महोसव करीब 15 दिन तक चलता है जिसमें प्रदर्शन और कारिशालाएं शामिल होती हैं वहीं हर बार भारती शास्त्रिये संगीत के के उत्पाद और जाने माने सिल्वकार यहां प्रदर्शन करते हैं ठीक इसी तरह इस बार भी विरासत आप सभी के बीच लोट आया है जो 9 अक्टूबर से सुरू होने जा रहा है और यहां आपके पसंदीदा वडाली व्रेदर्स सहीत कई कलाकार अपनी प्रस्तुती देत के नजर आएंगे स्वार्टर्स तस्याह करते जा के फ़ीड़्य और यहां पेरीफ्ट यहां कर रहा है यह जो आप ऐर्टेशन्स है वह लोग हो रहे हैं यह बच्छों का प्रोग्राम होता है वह रहा है करवा ते रहे तो शब्सक्राइब परदो में मिल चांवारे नाटे दॉसरे वहीं कल राज से हो रही भारी बारिस के चलते पूर्णा गिरी मार्ग पर की रोड़ा नाला उपान पर है वहीं भाटना गड में भारी मालवा आने से पूर्णा गिरी मार्ग पूर्ण रूप से बादित हो गया है वहीं नाले के उपान में आने से ग्रामिडों काफी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है इसी क्रम में ग्रामिड महेश्चंद जोसी ने बार बार किरोडा नाले के उपहान में आने से होने वाली परिसानियों की बारे में बताया साथी उत्राकंड के मुख्यमंत्री पुसकर सिंग धामी ने सीग रहे पुल निर्माड की गुहार लगाई वहीं चमपावा जिले के कल रात्र से हो रही इंतजार करते हैं जड़ा सा भी बारिस हो जाए तो यही फिकर रहती है कि नाला आ जाएगा कि कृपया जल्दी से जल्दी जो है इसका गारे सुचार रूप से सुरू कर दें तो जो है आपके उपर जो है एक लोगों की आस जो लगी हुई है वही हरी द्वार से कानपूर तक जाने वाली उत्तरी खंड गंग नहर को दिवाली तक बंद कर दिया गया है वार्शिक मेंटेनेंस के लिए हरी द्वार के भीम गोडा बैराज में गंग नहर का प्रवाह रोग दिया गया है जिसके बाद दिल्ली एंसियार में पेजियल संकट पैदा हो सकता है यूपी सिचाई विभाग के द्वारा हर साल दसहरा की रात से दीपा वली तक गंग नहर बंद की जाती है इस दोरान गंग नहर की साफसपाई और मरम्मत का कार्य किया जाता है यूपी सिचाई विभाग के अधिकारियों का कहना है कि वार्षिक मेंटिनेंस के लिए गंग नहर बंद हर साल की जाती है हरगी पौड़ी पर गंगा में दुपकी लगाने के लिए परियाप्त मात्रा में गंगा जल छोड़ा जाएगा कि यह आज से बंदोगर के तैइस चोबी से नहीं के दिवावली के मद्दे रात्री को भी खोली जाएगी इस बीच मेर में इस पूरे गंगा संठन में जितने फिल्ट सफाई के संपनित कारिये पक्के कारिये पुलों की मरमत और इस साफ सफाई इसके लिए बंद की जाती है और यह प्रतिवर्स की जाती है उनसे कोड़े निसम बैतायम लोग होगा और वहाँ पर कुछ आवस्य कारिये करा करके एजरल धारा से सीधे पानी माँ प्रवाइड कराया जाता है वहीं लजीवाला रेंज के फतेपूर बीट अंतरगत जीवनवाला में खैर प्रजादी के बेसकीमती पेंड कटने की कारण वन विभाग की नेन उड़ गई है वहीं दो दिन पहले अंधेरी की याड में जीवनवाला से आठ हरे पेड काटे गए जिनकी सूचना मिलते ही वन विभाग की टीम मोके पर पहुंची तो वहीं वन विभाग की टीम को देख तसकर भाग खड़े हुए जिसकी तलास में वन महाकमा मुस्तैदी के साथ लगा हुआ है इस संबन्द में वन विभाग द्वारा तीन टीम में घठित की गई है और लकड़ी तसकरों को चिन्हित कर आरोपियों को पकड़ने का प्रयास किया जा रहा है वहीं बद्रिनाद राष्टी राजमार्ग पर स्री नगर माल धेया के समीपी कार अनियंतित होकर साथ मीटर नीचे नालक नंदा नदी में जा गिरी इस्थानी लोगों की ओर से इसकी सूचना स्री नगर पुलिस को दी गई इस दोरान कार में सवार चाला किसी तरह गाड़ी के ऊपर चढ़ गया उधर मोकी पर पुलिस और SDRF के जवानों ने रेस्क्यू अभियान चलाया लेकिन अधेरा होने की वज़ए से रेस्क्यू अभियान में काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ा करीब 45 मिनट तक चले रेस्क्यू अपरेशन के बाद कहीं वाहन चालकों को सुरक्षित अलक नंदा नदी से बाहर निकाला गया बताया जा रहा है कि वाहन चालक निकट की ही एक गाड़ी शोरूम में काम करता है और अपने घर एठाना की ओर जा रहा था यह आठ वजे के आसपास की बढ़ता है यह आते एक मोड पर यह हुंड़ी शोरूम से आगे मोड पर यह जाली गिरी है आई-ट्वेंटी और इसमें एक गौरम मिया जिनकी लगवा बतिस वर्ष की है अकेले थे एठाना के गराम एठाना के हैं डान एठाना के और यह हुं पर यह आठाना के लिए और इसको बचा लिया गया है और राम नगर भ्रमण पर आया था और यह लोग ग्राम क्यारी के एक रिसॉर्ट में रुके हुए थे बताया जा रहा है कि इसी दिन एक परियटक यहां से लापता हो गया था जिसकी काफी खोजबीन की गई लेकिन उसका कोई पता नहीं चला वहें अब लापता हुए इस परियटक का कंकाल गुरुवार को शाम को कोतवाली पूलिस ने क्यारी छेत के जंगल से बरामत किया है फिलहाल लापता कंकाल को पूलिस ने पोश्माटम के लिए भेज दिया है पोड़ी जिले के यमकेश्वर विधान सभा के गूम घडालू मोटर मार्क पर एक मैक्स गाड़ी दुरगटना का शिकार हो गए गाड़ी में सवार दो लोगों में से एक की तो मोके पर ही मौत हो गई जबकि दूसरे का इलाज जारी है उधर इस हादसे के बाद प्रशासनी कातिकारी मोके पर पहुँच गए और पूरे मामले की जाच कर रहे हैं वहां पर जैसे दुरगटना हुआ दुरगटना स्थाल पर टखनी की रिपोर्ट के लिए एर्टियो से और वहां उत्रकंड के बाजबूर के जल संस्थार कार्याव कार्याले में उस वक्त खाड़े का रूप ले लिया जब सहायक अभियंता बदरे आलम और कनिष्ट अभियंता पीसी नैनवाल में जमकर गाली गलोर सुरू हो गई दोनों में विवाद इतना बढ़ गया कि वहीं जमकर लाठी डंडे चले उधर बीच बचाव करने पहुंची महिला कर्मचारी लोहे की राट लगने से घैल हो गई बता दे कि बाजपूर के नैनिताल रोड इस्तित जलसंस्तान कार्याले में सहायक अभियंता बदरे आलम पर अपने जगडालू व्यवहार के बारे में चर्चीत बने रहना आम सी बात हो गई है उसी तरह का महौल एहां एक बार फिर से दिखाई दिया है सहायक सबोनेट पे गाली गिलोज और मारपीट के प्रयास के संबन में एक एप्लिकेशन दी है एक बार पुलिस गई थी मौके पे तो दूसरा पक्स वहां नहीं मिला इस पर गणती जाज कर रहे है तो ऐसे ही इनका विभागी मामला है वहें उधम सिंग नगर में गुलदार का आतंक दिन प्रदिन बढ़ता ही जा रहा है जिसका खाम्याजा आम जन को भुगतना पड़ रहा है नतीजा ये हुआ कि अभी तक गुलदार पालतू जानवरों को अपना सिकार बना रहा था लेकिन अब ताजा मामला ने सभी को चौका दिया है बता दे कि गुलदार ने एक दसवर्शी बच्ची को अपना निवाला बना लिया उधर सूचना मिलने पर वन भाग में हडकम मच गया फिलाल पर जनों का रोरो कर बुरा हाल है यहाँ पर करीब साड़े साथ बज़े गहतना गाउवालों को पता चला सारे गाउवाले कत्र होके यह फारम देवरा फारम में क्या कता है गण्ये में एक बार दन्ने में भुशा सब घंडा ले लिया कोई कुस ले लिया गया कुछ दूरते डूरते करीब शाड़े आट बजे उसकी दोडी मिली अशारे गावलों के मदद से फिर उठाके फिर पुलिस परसासन को जंगलात परसासन को सबको हम लोगों ने सुचना किया सारे आय यहां पे फिर सुबह क्या करते हैं, अपने डीफो साब भी आये थे, और रिंजर साब भी आये थे, नारंग मता के क्या करते हमारे धाना परभारी भी आये थे, सारे आये, बिधायक जी ने स्वासन दिया कि हम आपको देंगे कुछ ना कुछ देंगे, फिर से पूर परधाना बिधायक आया थे पुरेम सिंहराणा जी भी उनने बोला हम पांच लाग का चेक देंगे और बिधायक जी हमारे जंगलाद विभाग वालों ने वहां लगा रखा है ये पिंजड़ा भी लगा रखे हैं बोले कि इसको हम चार पांदिन के अंदर पकड़ लेंगे जब तक नह नहीं आता है मादा जब तो ये मादा इसका नाम रख दिये गुल्दार का जब तो के कब जिम नहीं आता है तब तक यहां पर जंग बन विभाग इसका देख रेक करेगी जो अगर यहां गाओं के एक आद दू आदमी जाते हैं तो साथ में दो चार आदमी जाएं अकेला क की तरफ को ले गए और जिसकी वज़े से उसके पूरी बोड़ी आदी बोड़ी पूरी खा दी है और उसकी मा का देहांत एक वर्ष पूरू हुआ था और फादर उनके सदमे से जो है मैंटिल हो चुके हैं और पूरन रूप से गरीब परिवार के हैं और सरकार से एक एक तेन दुआ घुसाया था तो वहां ये दस वर्षी बच्ची को लेंगया था दमे के खिति में तो जिसमें बच्ची की जान चली गए थी बच्ची के साव को बरामत कर लिया गया है जनलात और पूलिस के कीमति लोरा तो अभी जो सरकारी होस्पिटल है थटी मारे तो व पिछले कुछ महीनों में खोए मुबाइल फोनों को रिकवर करके बुलिस ने 184 लोगों के फोन उन्हें लोटाए हैं वतादे की वापस लोटाए गए मुबाइल फोनों की कीमत करीब 30 लाख रुपए आ की जा रही है कई लोगों के मुबाइल समय समय पर खोते रहते हैं और पुलिस ने को रिकवर भी करती रहती है तो इस बीट पिछले कुछ महीनों में जो मुबाइल रिकवर हुए थे हमने आज एक साथ उनके जो ओनर्स हैं ये प्लैन किया कि उनको सौपे जाए और इसलिए यहां पर का पस्तिते इनको ये मुबाइल समय दिये गए और ये बड़ा अच्छा है कि इनके चेहरों पर एक खुशी मिली अपना मुबाइल वापस पाके और जो बाकी मुबाइल समय की हैं ये गटनाय काफी अलग-अलग समय पर हुई हैं ऐसा नहीं कि और ये लॉस्ट मुबाइल थ ये एक तो चोरी के होते हैं उसमें तो फिर बागे दम उकर माकाना होता हैं लिकर अबाश को हैं तो